Hi guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. So इस वीडियो में आज हम banknifty का मंथली रिव्यू, वीकली रिव्यू और डेली रिव्यू तीनों करेंगे। आज तीनों क्लोजिंग हमें एक साथ मिली है। सो, सबसे पहले हम शुरुआत कर रहे हैं मंथली चार्ट से। देखते हैं कि इस मंथ किस तरह का प्राइस एक्शन हमें देखने को मिला, किस तरह की ओपनिंग हुई थी और किस तरह की क्लोजिंग हुई है और किस तरह की कैंडल फॉर्मेशन हमें banknifty पे देखने को मिल रही है मंथली चार्ट पर, और कौन से लेवल्स हैं जो हमें इस मंथ ध्यान में रखने चाहिए। तो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मंथली चार्ट। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर किस तरह की ओपनिंग हुई थी इस मंथ में। तो इस मंथ में अगर आप ओपनिंग देखें तो एक गैप अप ओपनिंग हमने देखी थी। लास्ट मंथ की क्लोजिंग देखें तो इट कम्स अराउंड 21,451 और इस मंथ की जो ओपनिंग थी करीब 21,680 के आसपास थी। तो एक गैप अप ओपनिंग देखी। उसके बाद ये मंथ में हमने काफ़ी अच्छा मूव देखा, तो एक ट्रेंडिंग मंथ था, अपने ऑलमोस्ट हाई के आसपास क्लोज हुआ है। तो जो कैंडल इस मंथ बनी है एक अच्छी बुलिश कैंडल बनी है जो अपने हाई के आसपास क्लोज हुई है। और अगर हम अब प्रीवियस प्राइस एक्शन देखें कि पिछला प्राइस एक्शन क्या था, तो हम पिछली कैंडल्स अगर यहाँ पे देखें तो पिछले दो मंथ से यहाँ पे banknifty एक ही प्राइस लेवल को रेसिस्ट कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगस्त की क्लोजिंग भी करीब, अगस्त की क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो 23,750 के आसपास आई थी और सितंबर में देखें तो ओपनिंग यहाँ पे 23,900 के आसपास हुई थी। उसके बाद हमने लगातार गिरावट देखी और इस मंथ की जो क्लोजिंग आई है वो भी 23,900 के आसपास आई है। तो ये जो लेवल है banknifty करीब यहाँ पे बार बार कोशिश कर रहा है इस लेवल को निकालने की, लेकिन यहाँ पे रेसिस्टेंस इसको अभी भी मिल रहा है। सो इस मंथ भी इस लेवल को banknifty क्रॉस नहीं कर पाया। अगर आप यहाँ पे लेफ्ट में जाएं तो आप देख सकते हैं ये लेवल यहाँ पे कुछ इस तरह से banknifty ने यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिखाया था, उसके बाद इसी लेवल पे सपोर्ट लिया था और एक बड़ी बियरिश कैंडल से यहाँ पे हमने एक ब्रेकडाउन भी देखा। और जब इस तरह की बड़ी बियरिश कैंडल भी बनती है, मैंने आपको अपने पिछले वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया है कि इनका जो मिड पॉइंट होता है वो एक रेसिस्टेंस का काम करता है। तो आप यहाँ पे प्रीवियस सपोर्ट लेवल्स जो अब रेसिस्टेंस का काम करें प्लस ये कैंडल का रेसिस्टेंस, और हम लगातार यहाँ देख रहे हैं कि तीन महीने से banknifty इस लेवल को नहीं निकाल पा रहा है। तो ऑब्वियसली ये लेवल यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हमें इस लेवल से एक ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो banknifty में हम बहुत अच्छा मूव देख सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे ये अटकता रहता है तो हम दोबारा से banknifty में गिरावट भी देख सकते हैं। तो ये जो क्लोजिंग है इस मंथ की काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास आई है, तो ये लेवल्स आप यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं। ये जोन यहाँ पे काफ़ी बड़ा है क्योंकि ये मंथली चार्ट है। ये लेवल आपके आते हैं तेईस नौ सौ से लेके चौबीस हज़ार छः सौ से छः सौ से आठ सौ, अगर आप इसका हाई लेवल लेंगे यहाँ पे तो ये जो जोन है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए अब चलते हैं हम यहाँ पर वीकली चार्ट पे। ओके, सो मंथली चार्ट से बेसिकली आपको यहाँ पे जो रेंज मिल रही है, ये ऊपर के लेवल आप देख रहे हैं, ये रेसिस्टेंस का काम करेंगे। तो जब भी प्राइजेस इस लेवल के आसपास होता है तो आप यहाँ पे प्राइस एक्शन को ज़रूर नोटिस कीजिए। आप प्राइस एक्शन को डेली चार्ट पे या फिर आवरली चार्ट पे आप उसको नोटिस कर सकते हैं। और अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो आपके लिए डेली चार्ट काफ़ी यूज़फुल रहेगा, और अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं तो उस केस में आप वीकली चार्ट को रेफर कर सकते हैं। अब सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे जो हमें सपोर्ट मिलता है मंथली चार्ट से, वो आप देख रहे हैं करीब इक्कीस पाँच सौ के आसपास आता है। सो इस लेवल को हम यहाँ पे मार्क कर देते हैं। सो ये लेवल यहाँ पे मैंने क्यों चूज़ किया मैं ये भी आपको बता देती हूँ। पहले इसको हम यहाँ पे मार्क कर देते हैं। सो, ये लेवल अगर आप देखें तो इस लेवल के आसपास प्राइस अटका था और करीब तीन मंथ से इसी रेंज के ऊपर यहाँ पे इस लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो अगर आप देखेंगे पिछले तीन महीने में यहाँ पे एक बड़ी रेंज बनी है, आप देख सकते हैं इक्कीस पाँच सौ से लेके यहाँ पे चौबीस पाँच सौ तक की यहाँ पे रेंज बनी है। करीब आप कह सकते हैं तीन हज़ार पॉइंट की रेंज है। सो तीन मंथ से यहाँ पर एक तीन हज़ार के पॉइंट में banknifty ट्रेड कर रहा है। तो ये सेम रेंज कमिंग मंथ के लिए भी रेलेवेंट है, क्योंकि जब तक ये रेसिस्टेंस यहाँ पे क्रॉस नहीं कर पाता तब तक चांसेस यहाँ पर बने हुए हैं कि दोबारा से ये जो लेवल आप देख रहे हैं इक्कीस पाँच सौ के banknifty में टेस्ट हो सकते हैं। तो मंथली चार्ट से हमें अपने लेवल्स मिल चुके हैं। अब हम चलते हैं वीकली चार्ट पर। ओके, सो वीकली चार्ट पे सबसे पहले देखेंगे किस तरह की कैंडल फॉर्मेशन हुई। तो इस बार की अगर आप जो कैंडल देखें, एक वीक कैंडल यहाँ पर बनी है। कैंडल का स्ट्रक्चर देखेंगे तो लोअर लोअर हाई से लोअर लोस का आप देख सकते हैं। पिछले मंथ का जो हाई था करीब चौबीस हज़ार आठ सौ तेईस का था और इस बार का जो हाई है चौबीस आठ सौ नौ का है। तो एक लोअर हाई और एक लोअर लो बना है। और इस वीक की जो आप क्लोजिंग देख रहे हैं यहाँ पे, इस वीक की जो क्लोजिंग है ऑलमोस्ट पिछले वीक की जो ओपनिंग थी, पिछले वीक का ओपनिंग प्राइस था करीब तेईस नौ सौ का और इस वीक जो क्लोजिंग आई है वो भी तेईस नौ सौ की आई है। तो अगर आप इन दोनों कैंडल को अगर ब्लेंड कर दें यहाँ पर, को किस तरह से ब्लेंड करते हैं, उनका रेलेवेंस क्या है, तो अगर यहाँ पे देखें तो पिछले वीक की ओपनिंग यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया तेईस नौ सौ की थी और जो क्लोजिंग आई है वो तेईस नौ सौ की ही आई है। तो जो यहाँ पे कैंडल स्टिक पैटर्न बनेगा, अगर मैं इन दोनों कैंडल स्टिक पैटर्न को बना दूँ तो यहाँ पे एक जो कैंडल स्टिक पैटर्न बनेगा उसे कहेंगे ड्रैगन फ्लाई दोजी, जो एक वीक कैंडल स्टिक पैटर्न है। और यहाँ पे अगर आप पिछला यहाँ पे हाई देखें तो एक लोअर हाई यहाँ पर बनता हुआ नज़र आया। तो यहाँ पे चांसेस थोड़े बन जाते हैं कि हो सकता है इस वाले मंथ में हम यहाँ पे banknifty में थोड़ा सा करेक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर के लेवल जैसे मैंने आपको बताया कि banknifty लगातार तीन महीने से कोशिश कर रहा है, लेकिन इस मंथ भी एक अच्छा मूव दिखाया। हमने पूरे मंथ स्टार्टिंग में अच्छी तेज़ी देखी, लेकिन इस लेवल को क्रॉस करके क्लोज नहीं कर पाया।
तो यहाँ पे चांसेस बन जाते हैं कि हम एक करेक्शन देख सकते हैं। तो मंथली चार्ट से जो हमें सपोर्ट मिला था वो इक्कीस पाँच सौ का था, और अगर हम डेली चार्ट की बात करें, सॉरी वीकली चार्ट की बात करें, तो जो हमें सपोर्ट मिलता है वो करीब यहाँ पे मिलता है बाईस हज़ार दो सौ तीस के आसपास। ये जो आप लेवल देख रहे हैं, ये जो गैप बना था यहाँ पे, सो वीकली चार्ट से जो हमें सपोर्ट मिलता है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं करीब बाईस हज़ार दो सौ तीस के आसपास है। तो ये लेवल मैं यहाँ पे मार्क कर नहीं कर रही हूँ क्योंकि अभी वो उतना रेलेवेंट नहीं है। आने वाले वीडियोस में अगर वो रेलेवेंट होगा, प्राइस एक्शन अगर हमें थोड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा तो वो लेवल्स में वहाँ पर अपडेट कर दूँ। डेली चार्ट पे चलते हैं। डेली चार्ट पे अगर आप देखें तो क्लियरली एक रेंज यहाँ पर हम देख रहे हैं करीब लास्ट टू वीक से। अगर आप यहाँ पे ट्रेडिंग सेशन काउंट करेंगे तो लास्ट टेन ट्रेडिंग सेशन से ये एक एक रेंज के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। करीब हज़ार पॉइंट की ये रेंज है, तेईस आठ सौ से लेके चौबीस आठ सौ की यहाँ पे रेंज है। सो, इसी रेंज के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। आज की कैंडल देखें तो एक फ्लैट ओपनिंग हुई थी, उसके बाद हमने आज गिरावट भी देखी, लेकिन नीचे के लेवल पे सस्टेन नहीं कर पाया और यहाँ पे ऊपर के लेवल पे क्लोजिंग आई। लेकिन अगर आप कल के उससे देखेंगे तो कल के ओपनिंग के नीचे आज हमें क्लोज मिला है। और कैंडल का स्ट्रक्चर देखें तो lower low लोअर हाइस का, लेकिन अभी भी ये रेंज के अंदर है। तो मंडे को किस तरह की ओपनिंग होती है इस पे काफ़ी हद तक डिपेंड करता है कि एक फ्लैट ओपनिंग देखते हैं या फिर हम गैप अप ओपनिंग देखते हैं या फिर गैप डाउन ओपनिंग देखते हैं। तो अगर इस रेंज के जो आप लेवल देख रहे हैं तेईस नौ सौ के नीचे अगर हम गैप डाउन ओपनिंग देखते हैं तो उस केस में हम यहाँ पे banknifty में थोड़ा करेक्शन देख सकते हैं। जो पहला लेवल हमारा यहाँ पे निकल के आता है वो करीब तेईस हज़ार तीन सौ का निकल के आता है और दूसरा लेवल जो हम यहाँ पे देख रहे हैं वो करीब तेईस हज़ार के आसपास है। ओके, सो एक क्लियर रेंज है। रेंज का अगर ब्रेकडाउन होगा तो हम यहाँ पे सेल ऑफ देख सकते हैं, लेकिन अगर रेंज के अंदर यहाँ पे banknifty की ओपनिंग होती है और इस लेवल को सस्टेन कर पाता है, आप देख सकते हैं आवरली चार्ट पे या पंद्रह मिनट के चार्ट पे कि ये लेवल सस्टेन हो रहे हैं। अगर सस्टेन करता है तो ऊपर की आप जो ये लेवल देख रहे हैं करीब चौबीस दो सौ के यहाँ पे, वो भी टेस्ट कर सकता है। और यहाँ पे एक बार आवरली चार्ट देख लेते हैं। आवरली चार्ट में अगर हम देखें तो यहाँ पे आप 27 अक्टूबर से देखें तो इस रेंज के अंदर हमें lower low लोअर फॉर्मेशन दिख रही है। ये रेंज आज यहाँ पर ब्रेक भी हुई, लेकिन इसके नीचे हमें क्लोजिंग नहीं मिली। वापस से जो प्राइसेस हैं इस रेंज के अंदर आ गए। तो ऐसा कई बार होता है कि रेंज ब्रेक होने के बाद प्राइजेस रेंज के अंदर वापस आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो स्ट्रक्चर अभी मुझे आवरली चार्ट पे दिख रहा है वो अभी भी वीक नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे आप ये लेवल हमें यहाँ पे आवरली चार्ट से मुझे जो लेवल मिल रहे हैं आप देख सकते हैं तेईस हज़ार नौ सौ अस्सी के। तो अगर मंडे के सेशन में इस लेवल के नीचे सस्टेन करता है तो यहाँ पे चांसेस काफ़ी बन जाते हैं कि हम यहाँ पे banknifty में करेक्शन देख सकते हैं। तो अब आपके पास सारे लेवल्स हैं, आप मंथली लेवल्स आपके पास हैं, वीकली लेवल्स हैं, डेली लेवल्स हैं, और अगर आप इंट्राडे करते हैं तो ये आवरली चार्ट के भी लेवल्स हमारे पास हैं। ये सारे लेवल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। सो आई होप ये रिव्यू आपको पसंद आया हो। अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन है प्राइस एक्शन से रिलेटेड, अगर आप प्राइस एक्शन सीखना चाहते हैं, आपको प्राइस एक्शन में क्या समझ आ रहा है, क्या समझ नहीं आ रहा है, जो भी आपके क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे ज़रूर पूछें, मैं उन्हें आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। और ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a happy learning.